तो आइए तब बताता हूँ मैं आपको इसमें जो दो ऐप बेस्ट ऐप हैं। जैसे आपको दिख रहा होगा ये फर्स्ट ऐप जो है Pronunciation करके इसका नाम है, Pronunciation. इसमें ग्रीन मोनो बना हुआ है, जिसमें क्लिक करता हूँ इस पर। जी हाँ, तो आप देखेंगे जैसे आप क्लिक करते हैं ओपन हो जाता है। वैसे अगर आप इसको इंस्टॉल करेंगे तो ये पहले आपसे साइन अप मांगेगा, आप इसको साइन अप कर लीजिएगा कोई अपनी गूगल की आईडी जिससे भी आपको करना हो। फिर आप देखेंगे यहाँ पे आपको दिख रहा होगा 44 Sounds लिखा है एंड English स्ट्रेस लिखा हुआ। आप 44 Sounds पे क्लिक कर दीजिए तो Sounds भी उन्होंने अलग-अलग कैटेगरीज में दिए हुए हैं, जैसे शॉर्ट वॉवेल्स हैं, फिर लॉन्ग वॉवेल्स हैं, डबल वॉवेल साउंड है, फिर voiceless consent consonants, voiced consonants और अदर कॉन्सोनेंट्स। जी हाँ, इसमें आपके 44 Sounds किस तरह से उन्होंने अलग-अलग कैटेगरीज में भी डिवाइड कर दिया है ताकि आपको अलग-अलग समझ में आ सके। अब जैसे मैं किसी भी, अ, साउंड पे क्लिक करता हूँ, जैसे ही आप क्लिक करेंगे वैसे ही उसका साउंड आएगा इसमें और ये खुल जाएगा पूरा, उसके बारे में पूरा फुल। आप उसको बार-बार ये लिसन पे क्लिक करके बार-बार सुन सकते हैं। इसकी आप वीडियो भी देख सकते हैं, इनका यूट्यूब पे चैनल है एंड खुद रिकॉर्ड भी कर सकते हैं। फिर आपका आता है ये, जैसे आप देख सकते हैं इसमें इसके बारे में लिखा हुआ है, English में भी लिखा हुआ है और हिंदी में भी लिखा हुआ है। अगर आपको हिंदी में समझना है कि भाई कैसे इसको बोलना है, हमें तरीका समझ में नहीं आ रहा, अगर आपको English में समझ में नहीं आ रहा तो आप हिंदी में भी देख सकते हैं। ये हिंदी में जैसे आपने जो साउंड किया है इस पर क्लिक, ये आई साउंड जो है इस पर लिखा हुआ, मतलब जिस तरह से लिखा हुआ है जीभ के आगे ये वाला पूरा, आ, इस तरीके से आप पढ़ के इसको समझ सकते हैं। इसके जो, आ, आगे आप देखेंगे नीचे तो बहुत सारे वर्ड भी लिखे हुए हैं जिसका मीनिंग हिंदी में भी लिखा हुआ है उन लोगों ने। और इसमें आपके दो साउंड, ये खासियत इस, इस ऐप की खासियत ये है कि इसमें यूके और यूएस दोनों ही साउंड हैं। आपको बता दें यूके और यूएस दोनों ही साउंड में अलग-अलग डिफरेंस होता है, थोड़ा बहुत उनका तरीका अलग होता है बोलने का। तो आपको इससे आप यूके का भी तरीका समझ सकते हैं और यूएस का भी। जी हाँ, इसमें उनके साथ फ्रेजेस भी दिए हुए हैं, तो आप फ्रेजेस को इन्होंने English में भी लिखा है और उसको, अ, हिंदी में लिखा और जो साउंड है उसको उन्होंने हाईलाइटेड ये रेड किया हुआ है। तो आप इस साउंड पे क्लिक करके, आप साउंड पे क्लिक करके उनको समझ सकते हो, तो पूरा सेंटेंस आपको सुनाई देगा। एंड सेंटेंस भी इन्होंने दिए हुए हैं पूरे, इनको भी आप बार-बार प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो ये बेस्ट ऐप और साथ में आप इससे क्या प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। जी हाँ, प्रैक्टिस के लिए आप उस पर क्लिक करेंगे और ऐसे इसमें लिखा राइट द करेक्ट वर्ड, जैसे आप इसमें वर्ड अपने आप को चेक करें तो विन, ये लिखा वी आई एन, इस पर क्लिक करेंगे और, अ, डन कर देंगे। तो ये देखो कंटिन्यू बिल्कुल ट्रू है तो सही है, आगे कंटिन्यू करेंगे, देन आगे आपका इस तरीके से, अ, आते रहेंगे। और आप अपने आप को चेक भी कर सकते हैं यहाँ से, जैसे कुछ भी क्लिक, मैं इसको लिख देता हूँ, जैसे एम आई ये, ये रहा, और इसको यहाँ से चेक, देन आप देख सकते हैं आपका आंसर जो भी है आंसर यहाँ से देख सकते हैं, एम आई डबल एस आता। सो हमने यहाँ पे गलत किया तो रॉन्ग आ गया यहाँ पे, ठीक है। ऐसे आप बार बार बहुत सारी प्रैक्टिस से कर सकते हैं। देन हम पीछे बैक चले जाते हैं। तो इसी तरह से आपका, अ, टोटल Sounds के लिए इसमें दिया हुआ है, बहुत बेस्ट है, बहुत शानदार है। आप इससे पढ़ेंगे, आप इसके साउंड को सुनेंगे, बहुत शानदार क्लियर साउंड है, आप बिल्कुल समझ सकते हैं कोई भी साउंड को। इस पर क्लिक करके आप उसके बारे में एक तो पूरा फुल नॉलेज आप ले सकते हैं। जब, और मैं ये कह रहा हूँ इसमें ज़्यादा भागदौड़ नहीं म-, मचाएं, जब तक आप उस साउंड को नहीं सीख लेते तब तक उसी पे ही फोकस करें, एक ही साउंड पे फोकस करें, आप बहुत आराम से सीख जाएंगे इससे। और इसमें प्रैक्टिस के लिए बहुत सारी चीज़ें दी हुई हैं, आप इतनी प्रैक्टिस हो जाएगी आपको कि आप कंटिन्यूस आप बिल्कुल रट जाएंगे, आपको फिर ध्यान देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बैक जाते हैं तो इस तरीके से पूरे ये साउंड है। साथ में फिर आता है आपका English स्ट्रेस भी इसमें दिया हुआ है। स्ट्रेस हम किस तरीके जब हम बोलते हैं तो हमें किस तरीके से स्ट्रेस लेना चाहिए, बोलना चाहिए, हमारे जो श-, शब्दों में जो स्ट्रेस होता है, तो इसमें आपके रूल्स भी लिखे हुए हैं। टोटल आपके एट रूल्स हैं, नाइन रूल्स हैं, सॉरी नाइन रूल्स में नाउन, एडजेक्टिव, एडवर्ब्स के बारे में दिया। नाउन ये आपका जो है साउंड भी बाकायदा दिया, आप हर में साउंड सुन सकते हैं हर चीज़ में। ये एडजेक्टिव आ रहा है इसमें, इसमें भी आप पूरा सुन सकते हैं। और इसके बाद आपका जो एडवर्ब्स भी हैं, ये पूरा आपका स्ट्रेस रूल्स है। तो कुल मिलाकर ये कि बहुत शानदार app है। हर स-, इसमें आप साउंड से रिलेटेड हर चीज़ आप बिल्कुल आराम से सीख सकते हैं, पूरे Sounds इससे आप आराम से सीख सकते हैं। और ये सबसे बड़ी बात है, इसमें कोई पेड वर्जन नहीं है, ये फ्री में है पूरा। आप चाहते तो इसको अपडेट प्रो वर्जन में कर सकते हैं, लेकिन ज़रूरत नहीं है, आप इससे ही कर सकते हैं, इससे बहुत कुछ हो जाएगा। अब एक, एक और, और app है आपकी दूसरी जो देख सकते हैं, वैसे तो नॉर्मल है, ये बेस्ट app तो Pronunciation ही है, लेकिन अगर आपको देखना है तो फिर आप जा सकते हैं Sounds पे। एक और, और app होता है Sounds करके, ये app है, ये भी अच्छी है। इसमें आप चार्ट्स पे क्लिक करेंगे तो आपके पूरे फोर्टी फोर Sounds आपके यहाँ पे खुल जाएंगे। आप इसमें रोटेट भी कर सकते हैं स्क्रीन को इस पर क्लिक करके। आ, आप देखेंगे यहाँ पे भी इस पर क्लिक करें, इसमें सिर्फ साउंड आता है कि जैसे आपने इस पर क्लिक किया तो इसका ई ए ओ इस तरह से आपके साउंड आएंगे। जिस पे, जिस पे भी साउंड पे आप क्लिक करते हैं आपका ज श श, श, इस तरह से आपको जो भी, अ, अ, इस पर क्लिक करेंगे आपको उसका साउंड का पता चल जाएगा। साथ में बैक करेंगे तो इसमें आपकी प्रैक्टिस टेस्टर है, ये प्रैक्टिस के लिए बेस्ट app है, उस app से बेस्ट प्रैक्टिस के लिए है। इसमें आपका तीन सेक्शन बने हुए हैं, रीड, राइट एंड लिसन। तो रीड में आपको जैसे आपको पढ़ सकते हैं आप, अगर आपको नहीं आ रहा तो आप यहाँ से शो करके चेक कर लें। इसमें बार बार वो साउंड जब आप चेक करते हैं तो वो साउंड को बोलता भी है। एंड then इसके बाद आपका राइट वाला है, मतलब वहाँ पे लिखा रहेगा, आपको लिखना पड़ेगा। देन यू कैन, uh, ऐसे शो भी कर सकते हैं, यहाँ से आप टाइप कर सकते हैं और नेक्स्ट पे क्लिक कर सकते हैं, जैसे भी जितने भी हैं आप कर सकते हैं। इसका लिसन भी है, अब साउंड आता है पहले, फिर साउंड आता है, फिर आपको लिखना होता है, फिर देन आप चेक अपने आप को चेक कर सकते हैं। इस तरीके से ये प्रैक्टिस टेस्ट करने के लिए बहुत शानदार है, आपको बार बार टेस्ट करने के लिए। क्विज़ भी है इसमें, रीड रिटर्न जैसे धना धना फालतू में अपना स्कोर कर सकते हैं, गेन कर सकते हैं। इस तरीके से आपकी दूसरी ऐप होती है। तो फ्रेंड्स ये जो दोनों ऐप हैं बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। अगर आपको साउंड सीखना है तो सही से Pronunciation सीखना है तो ये बेस्ट ऐप है आपके लिए।